अस्सलाम वालेकुम beautiful friends, my name is Arslan Ahmed and you are watching PK bikes. तो फ्रेंड्स, आज आपके लिए जिस बाइक का रिव्यू लेकर आया हूँ यह है super star falcon 150 CC. मैंने इसके कुछ शॉर्ट्स डाले थे जिसमें आप लोगों ने काफ़ी कमेंट्स किए थे कि अरसलान भाई white कलर का एक प्रॉपर रिव्यू लेकर आए, जिसमें हमें पता लगे कि white कलर की जो फिनिशिंग है, जो क्वालिटी है वो कैसी है। तो आज आपके लिए इसका फुल रिव्यू लेकर आया हूँ। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं इसकी हेडलाइट से। या फ्रेंड्स, हेडलाइट में आप देखें आपको डीआरएल का ऑप्शन मिलता है और इसके अंदर आपको एक हैलोजन बल्ब मिलता है। इसके साथ साथ अगर इसकी इंडिकेटर्स की बात करें तो उसकी ब्राइटनेस आप मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं। और नीचे आ जाए तो मेटल का मड गार्ड और साथ साथ फ्रंट टायर के पैटर्न भी आप मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं। उसी के साथ साथ फ्रेंड्स आपको बता दूंगा इस बाइक में हमें फ्रंट टायर का जो साइज़ है वो 140 बाई 60 का टायर साइज़ मिल जाता है। उसके साथ साथ 17 इंचज़ के यहाँ पर हमें स्पोक्स रिम मिलते हैं। और मज़े की बात यह है कि इस स्पोक्स रिम में आपको ट्यूबलेस टायर का ऑप्शन भी मिलता है, यानी कि अगर आप मज़ीद कोई टायर साइज़ चेंज करना चाहते हैं तो आगे भी आप इसको ट्यूबलेस टायर यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा अगर इसकी डिस्क ब्रेक की बात करें तो ड्यूल पिस्टन कैलिपर सिस्टम की यहाँ पर आपको फ्रंट डिस्क ब्रेक मिलती है। और साथ ही साथ अगर मैं बात करूँ इसके हब की क्वालिटी की तो वो भी आप मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं। अच्छा, इस बाइक में काफ़ी ऐसी चीज़ें हैं जो मुझे हाई स्पीड इन्फिनिटी से काफ़ी अच्छी लगी, लेकिन वो भी अब एक अपनी जगह एक मार्केट रखता है, लेकिन ये उससे ज़्यादा अच्छा जो है वो कारामद साबित हो रहा है, क्योंकि इसमें कुछ फ़ीचर्स, कुछ ऑप्शंस एक्स्ट्रा दिए गए हैं जिसकी वजह से जो है इस इस बाइक को ज़्यादा जाना जा रहा है। और इस बाइक की जो प्राइस है उससे ऊपर चली गई है, अभी पहले नीचे थी, अभी थोड़ी सी ऊपर चली गई है। वो लास्ट में मैं आपको प्राइस भी बताऊंगा, वीडियो आपने पूरी देखनी है। हैंडल बार देख लें, हैंडल बार की क्वालिटी देख लें, मीटर की ऑप्शंस देख लें। मीटर में आपको जो है सब ऑप्शन मिलती हैं, सिर्फ एक आपको ऑप्शन मिलती है जो कि ट्रिप मीटर की ऑप्शन इसमें आपको नहीं मिलती। बाकी सब में इसमें और इसमें आपको आरपीएम का ऑप्शन मिलता है, इसमें आपको स्पीडोमीटर मिलता है, ऑडोमीटर मिलता है, गियर शिफ्टिंग का ऑप्शन मिलता है, फ्यूल गेज ऑप्शन मिलता है। फाइव गियर्स के साथ आपको ये बाइक मिलता है और रिटर्न शिफ्ट की ऑप्शन है। मीटर देख लें आप टोटल, मतलब इसको सेमी डिजिटल कह सकते हैं क्योंकि इसमें डिजिटल प्लस एनालॉग की ऑप्शन है। ग्रिप्स की बात कर लें तो यहाँ पर आपको देखें किल स्विच का ऑप्शन मिलता है। अच्छा, ऑप्शंस जो है ग्रिप्स के सब के सब ऑप्शंस में दिए गए हैं, जैसा कि हेडलाइट की हाई एंड लो बीम का ऑप्शन, डिपर का ऑप्शन, हैज़ल लाइट्स का ऑप्शन, ठीक है, उसके साथ साथ इंडिकेटर्स का ऑप्शन, मतलब ऑप्शन सब दिए हैं, कोई भी ऑप्शन इसमें स्किप नहीं किया गया, चाहे वो राइट ग्रिप है या फिर लेफ़्ट ग्रिप है। ग्रिप्स के जो कलर हैं वो देखें काफ़ी अच्छे कलर, मतलब ये ग्रिप्स कलर जो है वो पहले मतलब पहले किसी इतने बाइक में देखे नहीं है, लेकिन ये अच्छा है कि ग्रिप्स कलर चेंज है, मतलब एक मैचिंग कलर दिए गए हैं हर जगह पर। ब्लैक कलर है, white कलर है, गोल्डन कलर के ऊपर मतलब टैंक भी मैं आपको दिखाऊंगा। देखें डिपर्स का ऑप्शन भी आपको मिलता है। ग्रिप्स के इस कलर की इस वजह से भी बाइक अच्छी लुक दे रहा है। अच्छा, white colour, matte white colour काफ़ी लोगों को पसंद आया होगा, इस वजह से मैं इसका फुल रिव्यू लेकर आऊँ। बाकी कलर्स के भी रिव्यूज़ मैं बहुत जल्दी आप लोगों के लिए लेकर आऊँगा। और मेरे ख्याल से ये pk bikes वो पहला चैनल होगा जो कि इसके white कलर का फुल रिव्यू आपके लिए लेकर आया है। बाकी सब या तो ग्रीन का रिव्यू कर रहे हैं या फिर इसमें जो है एक ग्रे कलर आया था उसका रिव्यू कर रहे हैं, लेकिन white कलर आपको सिर्फ और सिर्फ मिल रहा है pk bikes पर ही। अच्छा, सीट की जो कुशनिंग देख लें, क्वालिटी देख लें, काफ़ी अच्छी है, स्टिचिंग काफ़ी अच्छी है, सीट सॉफ्ट है, दो बंदे इजीली इस सीट पर बैठ सकते हैं, छोटे बंदे, और अगर थोड़े मतलब जिनके वेट जिनका ज़्यादा है, थोड़े हेल्दी हैं, तो वो उसमें मैं यही रिकमेंड करूँगा कि एक ही बंदा बैठे तो बेहतर है। अब बात कर लेते हैं जी इसके रेयर टायर की। इसके रेयर टायर में हमें जो साइज़ मिल जाता है वन टेन बाई सेवेंटी का इसका रेयर टायर मिल जाता है और सेवनटीन इंचज़ के ही यहाँ पर आपको स्पोक्स रिम्स मिलते हैं। डिस्क ब्रेक की बात कर लें तो ड्यूल पिस्टन कैलिबर सिस्टम की यहाँ पर आपको एक सिंगल डिस्क ब्रेक मिलती है। हब की क्वालिटी देख लें, इतने करीब से स्पोक्स और इतने करीब से हब आपको और कोई नहीं दिखाएगा, सिर्फ और सिर्फ pk bikes पर आपको ये चीज़ें दिखाई जाती हैं। और स्विंग आर्म की क्वालिटी आप देख लें, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि नो डाउट पैटर्न इसका जो कैफ़े रेसर लुक के बाइक आते हैं उससे काफ़ी डिफरेंट है। स्पोर्ट्स लुक वाले इन्होंने यहाँ पर टायर दिए हुए हैं। और साथ साथ आपको ये भी बता दूं कि फ्रंट एंड बैक दोनों जगह पर आपको जो है वो ट्यूबलेस टायर मिलता है। और चेन गरारी कवर की बात कर लें तो यहाँ पर आपको मेटल का चेन गरारी कवर मिलता है। अच्छा, और साथ साथ हम बात कर लें अगर इसकी रेयर लाइट की, तो रेयर लाइट से आपको ये फुल हूबहू कैफ़े रेसर लगेगा, क्योंकि छोटी सी लाइट दी हुई है, छोटे छोटे इंडिकेटर दिए हुए हैं और नंबर प्लेट लगाने के लिए यहाँ पर आपको ब्रैकेट दी हुई है। उसके साथ फ्रेंड्स, आप अगर इस बाइक की मज़ीद डिटेल लेना चाहते हैं लेना चाहते हैं तो आपके ऊपर कॉर्नर पे नंबर भी आ रहा है, तो आप इसको बुक भी करवा सकते हैं, इसको कैश पर भी ले सकते हैं। मैं लास्ट में आपको बताऊंगा कि इसकी बुकिंग डिटेल्स क्या है, कैश पर आपने क्या इसका तरीक़ेकार होता है, तो वो सारी चीज़ें आपको लास्ट में बताई जाएंगी। अब बात कर लेते हैं मेन इसके इंजन की। इस इंजन में हमें कितनी horse power मिलती है, कितनी torque मिलती है, कितनी ये top speed देने की सलाहियत रखता है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं जी। इस बाइक में हमें एक सिंपल कार्बोरेटर मिलता है। इसका मॉडल क्या है, पी जेड टू सेवन इसका मॉडल है। आगे जाकर मैं आपको फोकस करके चेक भी कराऊंगा। इंजन की बात करें तो 150 CC four stroke single cylinder air cooled इसमें हमें इंजन मिलता है। और इसकी अगर गियर शिफ्टिंग की बात करें, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि फाइव गियर रिटर्न शिफ्ट का ऑप्शन मिलता है। पहला गियर आगे लगता है, बाकी के चार गियर बैक साइड पर लगते हैं। और जिन बाइक्स में रिटर्न शिफ्ट का ऑप्शन होता है उनके इंजन बहुत दमदार होते हैं और उनकी जो इनिशियल पिक होती है वो काफ़ी ज़्यादा होती है। वैसे तो ये बाइक 150 कैटेगरी में आता है, लेकिन अगर इसके इंजन को गौर से देखा जाए तो 200 के आसपास आप इस इंजन को कह सकते हैं, क्योंकि इसकी इनिशियल पिक काफ़ी अच्छी है। इस बाइक में आपको सेल्फ स्टार्ट का ऑप्शन भी मिलता है और किक स्टार्ट का ऑप्शन भी मिलता है। किक ज़रा पीछे करके मैं आपको ज़रा करीब से इसका जो कार्बोरेटर है उसकी जो मॉडल है पी जेड टू सेवन आपको इसमें कार्बोरेटर मिलता है। इसके साथ साथ फ्रेंड्स इसकी fuel average की बात भी कर लेते हैं और टैंक में मैं आपको बता दूं कि कितने लीटर आप पेट्रोल डाल सकते हैं, क्योंकि ये इन्हिसार करता है कार्बोरेटर पर। इसके टैंक में आप तकरीबन 14 लीटर तक पेट्रोल डाल सकते हैं। और इसकी fuel average की बात करें तो शॉर्ट पर आपको 20-25 के आसपास ये एवरेज देने वाला है। अगर लॉन्ग की बात करें तो 25 से 30 किलोमीटर पर लीटर के आसपास ये एवरेज देता है, क्योंकि ये एक सिंपल कार्बोरेटर बाइक है। अगर इसमें ईएफआई होता तो रिजल्ट्स कुछ और निकल के आ सकते थे। अच्छा, अब बात कर लें फुल लुक बाइक देख लीजिए आप, ठीक है। आ, मुझे नीचे कमेंट्स करके बताइएगा कि आपको इस बाइक की लुक कैसी लगी, क्योंकि इस बाइक में ड्यूल लुक्स निकल के आती हैं। एक तो स्ट्रीट बाइक लगता है थोड़ा सा हैंडल बार से और अपनी सिटिंग पोस्चर से, और दूसरा अगर बात करें इसकी लाइट्स वगैरह से तो वहाँ से आपको ये कैफ़े रेसर लगेगा। अभी स्टार्ट करते हैं और चेक करते हैं इसका साउंड।
तो फ्रेंड्स आपने ये रिव्यू मिला तो मैं उम्मीद करता हूँ रिव्यू तो आपको काफ़ी पसंद आएगा। एक चीज़ आपको पसंद नहीं आई होगी, इसका साउंड। तो इसका साउंड आप चेंज भी कर सकते हैं, अपनी मर्ज़ी का एग्जॉस्ट लगा सकते हैं, अपनी मर्ज़ी का साउंड ले सकते हैं, क्योंकि इंजन इतना दमदार है, उसमें इतनी पावर है कि वो आपको इससे अच्छा साउंड प्रोड्यूस करके दे सकता है। एक चीज़ हम भूल गए, हमने आपको इस बाइक में जो horse power है वो नहीं बताई, torque नहीं बताई और top speed के बारे में हमने तो बात ही नहीं की। जी हाँ फ्रेंड्स, इस बाइक में आपको कितनी horse power मिल जाती है? बारह बी एच पी की horse power आपको इस बाइक में मिल जाती है। अगर इसकी torque की बात कर लें तो इलेवन न्यूटन मीटर के आसपास ये बाइक torque प्रोड्यूस करता है। यानी कि अगर आप इसको दो बंदों के साथ मरी भी लेके जाते हो तो इसकी इनिशियल पिक में इतना ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं आएगा, इसकी torque में यानी कि खिंचाव में इतना ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं आएगा, यानी कि इंजन पर इतना स्ट्रेस नहीं आएगा। ऑलरेडी इस इंजन को मैंने जैसा कि आपको पहले भी बताया कि इंजन 200 के आसपास की चीज़ इसमें लगा दी गई है, लेकिन इस इंजन को 150 कैटेगरी में क्लियर करवाया गया है। उसके साथ साथ अगर इसकी top speed की बात कर लें तो फ्रेंड्स ये बाइक 120 प्लस चलने की सलाहियत रखता है। और अगर इसकी बाइक की टोटल वेट की बात कर ली जाए तो इस बाइक में आपको 145 केजी के आसपास का टोटल वेट मिलता है। बाइक अंदर से सारा कवर्ड किया गया है, जहाँ ये पोर्शन अभी आपको दिखा रहा हूँ, प्लास्टिक एंड मेटल को यूज़ करके इसको सारा का सारा कवर किया गया है ताकि कोई वाटर जो यहाँ पे छींटे वगैरह होते हैं या मतलब जंग वगैरह ना लगे, इस वजह से उस जगहों पर ज़्यादातर जो है अंदर प्लास्टिक यूज़ किया गया है और उस जगह पर जहाँ पर मेटल यूज़ होता है वहाँ पर मेटल यूज़ किया गया है। अब बात कर लेते हैं इस बाइक के प्राइस की। जी हाँ फ्रेंड्स, इस बाइक में जब ये बाइक लॉन्च हुआ था इसकी प्राइस कुछ और थी, लेकिन आज की डेट में इसकी प्राइस चेंज हो चुकी है। अगर आप इस बाइक को कैश पर लेते हैं, अवेलेबल होना चाहिए स्टॉक, अभी फ़िलहाल स्टॉक अवेलेबल नहीं है, बुकिंग पर यह बाइक चल रहा है। कैश प्राइस आपको बता देता हूँ, चार लाख रुपए इसकी प्राइस चल रही है और इसकी बुकिंग डिटेल्स जो है वो ऊपर कॉर्नर पे नंबर आपके पास आ रहा है। अगर आप इसको बुक करना चाहते हैं तो वहाँ पर कॉल करके आप इस बाइक को बुक कर सकते हैं। मेरे ख्याल से दो महीने के आसपास आपको इसका टाइम लगता है, तो आपको ये बाइक अवेलेबल करके दे दिया जाता है दो महीने के अंदर अंदर। कुछ पेमेंट आपने करनी है, I think so fifty percent आपने इसकी पेमेंट करनी है और फिफ्टी परसेंट आपने ऑन डिलीवरी के टाइम करनी होती है। इसके अलावा आपका ये क्वेश्चन होगा कि क्या ये बाइक क्या उसके इंस्टॉलमेंट पर भी मिलेगा? जी हाँ फ्रेंड्स, इसको ट्वेंटी मंथ्स के ईजी इंस्टॉलमेंट पर भी आप ले सकते हैं अगर स्टॉक अवेलेबल हो तो। अभी भी अगर आपके माइंड में कोई क्वेश्चन है तो आप नीचे कमेंट्स कर सकते हैं, आपको रिप्लाई मिल जाएगा। तो बस लास्ट में आपको अरसलान अहमद आपसे इजाज़त चाहेगा इस वक्त साथ कि अल्लाह आपको हमेशा खुश रखे। मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा, अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।